हेलो दोस्तों इस वीडियो में आपको एनेच के PTP 33B के कनेक्शन किसे करते रहे बताता हूं तो इस इंस्ट्रुमेंट के लिए आपको M12 कनेक्टर लगेगा और एक 50 ohms का रेसिस्टर 50 ohms का रेसिस्टर तो नहीं मिलता तो 530 ohms का रेसिस्टर में यूज़ किने तो यह रहा का डाइग्राम तो सिंप्ली आपको एक नंबर M12 कनेक्टर में 24 ohms देना है दोनों का आउट्पूट है जो 4 तो 20 मिलियम्स देता है तिक नंबर में 0 ohms के अगर आप बीना रेसिस्टर के लगाए तो आपको 4 मिलियम्स के जगह पे 21 मिलियम्स भी दें सकता है जिससे आपको यह वाला एरय आएगा S803 करके तो इसके लिए आपको रेसिस्टर लगाना पढ़ेया जिससे आपको 4 mm मिल्याम्स मिल्यागा, होब आपको ये वीडिया चला लगारीगा, थैंक्यू जा